नमस्कार दोस्तों, मैं वैभव आपका Horizon Academy में स्वागत करता हूँ। आज डिप्लोमा मैकेनिकल फाइनल ईयर का पहला पेपर था लास्ट सेमेस्टर का automobile engineering का। और जो आपको Question Bank दिया था msbte ने, मतलब जो पाँच छः क्वेश्चन बैंक पे लास्ट ईयर के पेपर्स दिए थे, उसमें से और ये Question Paper में से कितना आया है वो देखना है, वो एनालिसिस किया है मैंने। अगर आप अभी आपका इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग का पेपर रहेगा या आईएचपी का पेपर रहेगा तो मेरे प्लेलिस्ट में जाके आप हाइड्रोलिक्स न्यूमेटिक्स के वीडियोस भी देख सकते हैं। उसके साथ क्वालिटी कंट्रोल के और P chart, X bar chart के भी वीडियोस मैंने ऑलरेडी डाले वाले हैं। अगर वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं तो कमेंट करना मत भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स ले लेते हैं। अटेम्प्ट एनी टू थे उसमें से, ए बी और सी। उसमें से ये जो क्वेश्चन था आपका सिंक्रोमेश गियर बॉक्स का, वो एक Question Bank में था। उसके बाद बी क्वेश्चन जो है वायर हार्नेस वाला, वो भी आपका Question Bank में था। लेकिन जो जो पैसेंजर कंफर्ट और सेफ्टी का है, ये क्वेश्चन आपके Question Bank में नहीं था। अभी क्वेश्चन नंबर फाइव पे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव था, फर्स्ट था कांस्टेंट मेश गियर बॉक्स का, वो क्वेश्चन Question Bank में था। Second question rack and pinion steering का था, वो भी था। और ट्यूब और ट्यूबलेस टायर का जो डिफरेंस था वो भी आपका इसमें Question Bank में था। मतलब अभी देखा जाए क्वेश्चन पाँचवा जो था वो पूरा का पूरा Question Bank में से आया। क्वेश्चन छठा जो था वो दो क्वेश्चंस आए, एक क्वेश्चंस नहीं आया। मतलब ये दो क्वेश्चंस पाँचवा और छठा आपका पूरा अटेम्प्ट हो सकता था। अभी क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में जो पहला क्वेश्चन है इलेक्ट्रिक व्हीकल का, वो नहीं था, बेंडिक्स ड्राइव का था। फिर उसके बाद जो ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है आरटीओ का, वो नहीं था। उसके बाद मैग्नेटो इग्निशन सिस्टम था, वो भी नहीं है उसमें Question Bank में। उसके बाद silent feature of motor vehicle act, ये भी क्वेश्चन नहीं था। मतलब इसमें से ऑलमोस्ट बस चौथे क्वेश्चन में से एक ही क्वेश्चन था बेंडिक्स ड्राइव का, बाकी कौन सा भी क्वेश्चन नहीं था। फिर क्वेश्चन नंबर थ्री पे जाते हैं, उसमें थ्री आपको सॉल्व करने थे। उसमें जो पहला है वो front engine rear wheel drive का वो है, एयर ब्रेकिंग सिस्टम का भी है। फिर उसके बाद टेलीस्कोपिक शॉक ऑब्जर्वर का डायग्राम निकाल के उसके मेन पार्ट्स दिखाने थे, वो भी था। ये जो फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है इंडिकेटर लाइट सर्किट का, वो क्वेश्चन Question Bank में नहीं है। अभी क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन टू का टू पे जाते हैं। क्वेश्चन टू को क्वेश्चन टू को जूम करने के बाद आपकी अभी देखेगा क्लासीफाई ऑटोमोबाइल्स है, ये क्वेश्चन Question Bank में है। ओवर ड्राइव का जो क्वेश्चन है वो भी है। फिर एबीएस का नहीं है। और उसके बाद जो डी क्वेश्चन था मैकफर्सन स्ट्रट टाइप, वो क्वेश्चन Question Bank में है। फिर उसके बाद आता है फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट क्वेश्चन एक क्वेश्चन दो मार्क लिए, दो मार्क के लिए। व्हीकल लेआउट पुराने Question Paper में है। Second question function of clutch नहीं है। फिर सी ब्रेक फेड भी नहीं है। डी वो भी नहीं है। E four electrical components of automobile वो है। एफ नहीं है और जी भी नहीं है। उसमें से आ, बाकी जो क्वेश्चंस है मैग्नेटोइग्निशन सिस्टम के बारे में मैं कंफर्म नहीं हूँ। बाकी ऑलमोस्ट कम से कम आप फिफ्टी फाइव सिक्सटी मार्क का क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हो अगर पुराने क्वेश्चंस बैंक आपने ठीक ठीक से ऑब्जर्व किए और उसमें से इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आपने निकाले तो आपका ऑलमोस्ट सिक्सटी मार्क्स का तो आप कैसे भी पेपर अटेम्प्ट कर सकते हो। ठीक है, वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.